डियर फ्रेंड्स, यहाँ छत के ऊपर सोलर का ये पैनल लगा हुआ है और पूरा एक तरफ से सोलर के पैनल पूरे छत पर लगता है। कई बार आपके भी छत पे भी लगा होता है, हम अपने भी छत पर लगाते हैं। और जो है छत के ऊपर जो है लिंटर होता है, उसके ऊपर सोलर का पैनल लग जाता है। लेकिन एक गलती कर देते हैं कि जब भी पैनल लगाते हैं उसके नीचे के एरिया के वाटर प्रूफिंग नहीं कराते हैं, जिससे ये परेशानी आती है कि जब सोलर पैनल से पानी की बूंदें जब टपकती है नीचे तो लिंटर पर जाता है, और जो लिंटर पर जाता है तो वहाँ पे धीरे धीरे गड्ढा होने लगता है और पूरे छत को ख़राब करने लगता है। लिंटर के अंदर पानी जाने लगता है, पूरे पानी फैल जाता है और सीलन कहीं ना कहीं आने लगता है। तो जब भी आप नया लिंटर डालते हैं या घर बनाते हैं या छत के ऊपर आप पैनल वगैरह लगाते हैं तो उसके पहले आप वाटर प्रूफिंग का काम ज़रूर करा लें। यहाँ पर लिक्विड मेम्ब्रेन की कोटिंग की जा रही है, लिक्विड रबड़ की कोटिंग हो रही है, पॉलीमर सीमेंट का मिक्स करके कोटिंग किया जा रहा है। लिक्विड मेम्ब्रेन में केमिकल का इस्तेमाल करके पूरा वाटरप्रूफ किया जाता है, जैसे कि यहाँ पे किया जा रहा है। जब भी आपके छत पे सीलन की समस्या आती है या पानी टपकता है तो उस पर वाटरप्रूफ ज़रूर करा लें। सोलर पैनल लगाने के लिए सोच रहे हैं तो भी वो आप वाटरप्रूफ करा लें, ताकि इन फ्यूचर आपका छत डैमेज ना हो, आपका घर नया बना रहे और सीलन वगैरह की समस्या नहीं आए। waterproofing इंडिया के अंदर में कई टाइप्स की होती है। लिक्विड मेम्ब्रेन, लिक्विड केमिकल की जो waterproofing होती है सबसे ज़्यादा कारगर होती है और हर जगह इसको किया जा सकता है। घर में कहीं भी सीलन आता है, जैसे छत हो गया, बालकनी हो गया, रूफ हो गया, बाथरूम हो गया या बेसमेंट हो गया, तो उस पर लिक्विड मेम्ब्रेन की कोटिंग की जाती है। सबसे पहले छत की सफाई करना होता है, उसके बाद पॉलीमर सीमेंट को मिक्स करके लेप लगता है, उसके बाद जो है इसको छोड़ दिया जाता है सूखने के लिए। जब पूरी तरीके से सूख जाता है उसके बाद जो है फाइबर मेश का काम किया जाता है। सीमेंटेशन ट्रीटमेंट होता है, इलास्टोमेरिक ट्रीटमेंट होता है। दोनों दो ट्रीटमेंट को मिला के लगभग छः से सात कोटिंग की जाती है। तो जब भी आपका छत जो है पुराना पड़ रहा है, धीरे धीरे उस पर ख़राब होना शुरू हो रहा है, तो waterproofing का ज़रूर काम उस पर आप करा लें। चैनल पर पहली बार आए हुए चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को शेयर कर दे, ताकि मेरे मनोबल में वृद्धि हो और ज़्यादा से ज़्यादा मैं वीडियो बना सकूं और अपने चैनल के माध्यम से आप सबको बता सकूं। यहाँ पर जो छत है आप देख रहे हैं, ये ब्रिक बैट कोबा का छत है। दिल्ली एनसीआर में जो है, जो लिंटर पहले पड़ते थे उसके ऊपर ब्रिक लगा दिया जाता था। कहीं ना कहीं पहले जो है ट्रेडिशनल मेथड में ब्रिक की waterproofing की जाती थी, लेकिन नए टेक्नोलॉजी में ये waterproofing अब कहीं ना कहीं फेल हो गया है और इसके ऊपर फिर से waterproofing किया जा रहा है। यहाँ पर भी फाइबर मेश लगाया गया है, कोटिंग की गई है। तो जब भी आप अपना छत को जो है नया लिंटर डालते हैं या क्रैक आना शुरू हो जाता है तो ये काम आप ज़रूर करा लें। हमारी टीम जो है पूरी दिल्ली में waterproofing करती है, पूरे इंडिया में सर्विस अवेलेबल है। मैं अपने चैनल पर अपना मोबाइल नंबर दिया हूँ, उस पर कॉल करके आप अधिक जानकारी ले सकते हैं और चाहें तो मेरे माध्यम से मेरी टीम के द्वारा आप waterproofing करा सकते हैं।
waterproofing जो होता है हर कोई नहीं कर पाता है। इसको करने के लिए जो है कारीगर जो होते हैं, जो जिनका प्रोफेशन होता है, बेहतरीन कारीगर होते हैं, वो काम करते हैं। बेहतरीन लोग से आप काम कराएंगे तो आपका waterproofing का जो सेल्फ लाइफ होता है बीस से पच्चीस साल होता है। टोटल छः से सात कोटिंग की जाती है, फाइबर में इसका वर्क होता है। कई बार क्या होता है कि आप कम पैसे में waterproofing करा लेते हैं जो फेल हो जाता है, कहीं ना कहीं आपका पैसे का नुकसान हो जाता है। तो ऐसा waterproofing जो है आप मेरे माध्यम के द्वारा करा सकते हैं। चैनल को पहली बार में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।